दोस्तों SSC दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का जो है Admit Card जारी कर दिया गया है। अब आप जो है अपना Admit Card को डाउनलोड कर सकते हैं। किस प्रकार से Admit Card डाउनलोड करना है, एप्लीकेशन को भी कैसे आप चेक करेंगे, इसके बारे में हम यहाँ पे बताने वाले हैं। सभी राज्य का आ चुका है। आप किसी भी राज्य से आते हैं और फॉर्म भरे थे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का, तो अब आप जो है अपना आवेदन की स्थिति और Admit Card को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये अलग अलग मैंने वेबसाइट जो है ओपन करके रखा हुआ ताकि मैं आसानी से आप लोगों को समझा सकूँ। अब देखिए होता क्या है ना कि यूपी बिहार के लिए अलग वेबसाइट है Admit Card डाउनलोड करने के लिए, झारखंड का अलग है, इसके से जो दिल्ली का बंदा है उसका अलग है, तो सबका अलग अलग जो है ना वेबसाइट है Admit Card डाउनलोड करने के लिए। तो सभी वेबसाइट पे आपको आना है, तो आप कैसे आएंगे? मतलब आप अपने वेबसाइट पे मान लीजिए जाना चाहते हैं, आप यूपी से हैं तो यूपी का सेंट्रल रीजन वेबसाइट पे आपको Admit Card शो करता है। आप बिहार के हैं तो सेंट्रल रीजन, अगर आप जो है झारखंड है तो उसका अलग रीजन है, तो अलग अलग रीजनल वाइज यहाँ पे जो है ये लोग Admit Card को जारी करते हैं। तो अभी देखेंगे तो सेंट्रल का यहाँ पे देखिए आ चुका है। तो आपको मैं एक वेबसाइट बताऊंगा, उस वेबसाइट पे आप जाना है और वहां पे सभी वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा, समझ रहे हैं ना। जैसे मान लीजिए आप जो है सपोज देखिए ये वेबसाइट है, इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। जैसे आप क्लिक करेंगे ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे, तो इसका ये वेबसाइट खुल जाएगा। यहाँ पे आपको सारी जानकारी बताई गई है इस वैकेंसी के बारे में। आपको नीचे आना है और यहाँ देखिए राजस्थान, दिल्ली, उत्तराखंड से है तो नॉर्थ रीजन एनआर में आएंगे। आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका ये वेबसाइट खुलेगा और यहाँ पे registration ID, father name, date of birth लिख के इस पे क्लिक करेंगे तो आपका Admit Card शो कर देगा, आप आवेदन की स्थिति शो कर देगा, कहाँ एग्जाम है वो सब शो कर देगा, एग्जाम किस दिन है सब चीज शो कर देगा। अगर आप हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश से हैं तो वेस्टर्न सब रीजन में आएंगे, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में, इस पे क्लिक करेंगे तो इसका अलग वेबसाइट खुलेगा और यहाँ देखिए इस प्रकार से आएगा। आप यहाँ एग्री करेंगे और उसके बाद से सबमिट करेंगे, यहाँ पे जानकारी अपना भर के चेक कर सकते हैं। दूसरा उत्तर प्रदेश, बिहार के लिए यहाँ पे जो है सेंट्रल रीजन आता है, आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देखिए इस तरह से आएगा। इसमें से जानकारी भर के कोई तीनों में से कोई एक जानकारी भरिएगा, आपका शो कर देगा। वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, अंडमान निकोबार आइलैंड और सिक्किम राज्य से आप फॉर्म भरे हैं तो आप जो है ईस्टर्न रीजन में आएंगे, इस पे क्लिक करेंगे तो इसका ये देखिए वेबसाइट है। इसी तरह से आप महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा से हैं तो इस पे क्लिक करेंगे, इसका देखिए यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरह से आंध्र प्रदेश, पांडुचेरी, तमिलनाडु का यहाँ पे है। कर्नाटका, केरला का तो सबसे पहले ही आया था, इसका ये है। इसके वजह से मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ का भी नहीं आया है। आप इस पे क्लिक करेंगे तो इनके वेबसाइट पर तो चले जाएंगे, लेकिन यहाँ पे अभी कोई अपडेट नहीं आया हुआ है इनके, मतलब इस दिल्ली पुलिस एग्जाम को लेकर या Admit Card डाउनलोड को लेकर। तो बहुत जल्द इनका भी आ जाएगा, या यहाँ पे भी आप चेक करेंगे, बारी बारी से एक एक चीजों को चेक करेंगे। हालांकि बहुत जल्द जैसे आएगा एक्टिवेट सुन यहाँ लिखा गया, आसाम तक कहीं आ जाएगा, इसका भी इसका भी अपडेट हो दिया हो, हो जाएगा। अगर आप असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर से आते हैं तो आप इस पे क्लिक करेंगे तो इनका एक अलग वेबसाइट है, यहाँ पे अपनी जानकारी लिख के जो है आप आवेदन की स्थिति को देख सकते हैं। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स हमने डिस्कशन किया कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की जो वैकेंसी निकाली गई उसका Admit Card कैसे डाउनलोड करेंगे। अब मेरे पास कोई कैंडिडेट्स है नहीं जिसके लिए मैं लाइव आपको डाउनलोड करके दिखा नहीं सकता हूं, लेकिन आप यहाँ पे जो है जानकारी लिख के आप जो है इंटर करेंगे, आपका Admit Card शो कर देगा। हालांकि एग्जाम जो है चौदह नवंबर से है और तीन दिसंबर तक कंडक्ट होगा। तो चौदह नवंबर को एग्जाम पहला है तो उससे चार दिन पहले ही आपका Admit Card जारी होता है। जैसे मान लीजिए सपोज आपने यहाँ पे अपनी जानकारी लिखा, ठीक है, मान लीजिए आप सेंट्रल रीजन से आते हैं, सेंट्रल रीजन से आप आते हैं, यहाँ पे कोई भी जानकारी लिख के सर्च किए तो तुरंत वहां शो कर देता है कि आपका आवेदन एक्सेप्ट है कि रिजेक्ट है। उसके बाद वहीं पे आपका एग्जाम डेट शो करता है, शिफ्ट शो करता है, कौन से शहर में एग्जाम है वो सब शो करता है। और वहां लिखा रहता है नीचे में कि चार दिन पहले जो है आप Admit Card को डाउनलोड करेंगे, ये Admit Card नहीं है। तो सेम यही इसी प्रोसेस से, इसी वेबसाइट से जो मैंने आपको बताया ये वाला वेबसाइट, इसी वेबसाइट से आप आएंगे और आपको तो पता चल गया पहले कि आवेदन कहाँ पे, कहाँ पे मतलब हमको एग्जाम देने जाना है, कितने तारीख को एग्जाम है। तो उससे चार दिन पहले आप इसी वेबसाइट से जाएंगे और सेम वही सब जानकारी भर के जो है आप सर्च करेंगे। अब वहीं पे आपको नीचे में जो है दिखा देगा Admit Card डाउनलोड करिए, तो वहां डाउनलोड करके आप जो है अपने पास उसका जो है प्रिंट आउट निकाल के लेके जाएंगे। तो ये फ्रेंड जो है अपडेट था। अब बात आती है कि एग्जाम सेंटर पे आपको क्या क्या लेकर जाना है। तो देखिए ओरिजिनल एक आईडी प्रूफ ले लीजिएगा, कोई भी आईडी प्रूफ हो सकता है, Aadhaar card, PAN card, voter ID card, passport, DL, इसमें से कोई भी एक आईडी प्रूफ ओरिजिनल लेके जाना है। दूसरा Admit Card आपको लेकर जाना है। यही सब डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना है। इसके अलावा कोई भी आपको डॉक्यूमेंट्स एक्स्ट्रा लेकर नहीं जानी है। हो सके तो एक एक्स्ट्रा फोटो भी आप ले लीजिएगा या दो एक्स्ट्रा फोटो भी आप लेकर जाइएगा, ताकि वहां पे अगर लगे तो दीजिएगा, वरना इसे छोड़ देंगे। क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम होता है तो ऑनलाइन एग्जाम में इतना सब जो है प्रॉब्लम नहीं होता है, नॉर्मल चीजें आपसे मांगी जाती है और आपका एग्जाम कंडक्ट होता है। लेकिन ओरिजिनल आईडी प्रूफ मैंडेटरी होता है और Admit Card जो है वो मैंडेटरी होता है। हो सके तो दो एक्स्ट्रा फोटो अपने पास जरूर लेकर जा सकते हैं। I hope friends आप लोग समझे होंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। सभी वेबसाइट का कौन सा वेबसाइट है, एक वेबसाइट है, कौन सा है तो DS helping forever, यहाँ आनी है और यहाँ पे सारी जानकारी को पढ़नी है। और यहीं पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए हर एक राज्य वाइज जो है बता दिया गया कि किस राज्य का किस लिंक से डाउनलोड होगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।